आप सबका हार्दिक अभिनंदन है आपके अपने BHARAT ke STARS channel पर। आज हम एक ऐसे साइंटिस्ट के बारे में बात करने जा रहे हैं जिन्होंने खोजे थे तारों के रहस्य। सो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलें। तो आज हम बात करने जा रहे हैं प्रसिद्ध भारतीय एस्ट्रोनॉमर meghnad saha की। साहा ने हमें साहा इक्वेशन दी जो तारों के फिजिकल एंड केमिकल सिचुएशंस के बारे में बताती है। तारों पर हुई बात की सारी रिसर्च उनकी इस थ्योरी पर ही आधारित है। उन्होंने तारों की स्टडी को एक न्यू डायरेक्शन दे दी थी। साहा का जन्म 6 अक्टूबर 1893 को आज के बांग्लादेश की राजधानी ढाका के करीब सावरातोली गांव में हुआ था। उनके पिता का नाम जगन्नाथ साहा और उनकी माता का नाम भुवनेश्वरी देवी था। उनके पिता एक छोटे दुकानदार थे जो अपने बड़े परिवार का खर्च बड़ी मुश्किल से चला पाते थे। उनकी इच्छा थी कि प्राइमरी एजुकेशन के बाद मेघनाद उनके साथ ही काम करें, लेकिन मेघनाद की इच्छा आगे बढ़ने की थी। उन्होंने एक बार अपने अध्यापक से सूरज के आसपास चक्र जैसी चीज़ के बारे में पूछा, जिसका जवाब उनके अध्यापक नहीं दे पाए। उस समय मेघनाद ने कहा था कि वह इसके बारे में ज़रूर खोज करेंगे। अपनी लगन और कठिन परिश्रम से मेघनाद ने 8वीं क्लास में पूरे ढाका ज़िले में टॉप किया। इसके बाद उन्हें स्कॉलरशिप के साथ-साथ ढाका राजकीय हाई स्कूल में प्रवेश भी मिल गया था। उन दिनों चल रहे स्वतंत्रता संग्राम का असर मेघनाद पर इस प्रकार पड़ा कि जब बंगाल के गवर्नर उनके स्कूल आए तो उन्होंने उनका विरोध किया। इसके चलते उनसे उनकी स्कॉलरशिप छीन ली गई और साथ ही साथ उन्हें स्कूल से भी निकाल दिया गया। ढाका राजकीय हाई स्कूल से निकाले जाने के बाद उन्होंने एक प्राइवेट स्कूल से अपनी इंटर करी। फर्स्ट डिवीज़न में इंटर करने के बाद उन्होंने ग्रेजुएशन करने के लिए प्रेसिडेंसी कॉलेज में प्रवेश लिया, जहां जगदीश चंद्र बोस और प्रफुल्ल चंद्र रे जैसे वैज्ञानिक उनके टीचर थे और सत्येंद्रनाथ बोस जैसे उनके सहपाठी थे। जी हाँ, वही सत्येंद्रनाथ बोस जिन्हें भारत सरकार ने आगे चलकर प्रथम पद्म विभूषण से सम्मानित किया और हम इनके ऊपर एक वीडियो भी बना चुके हैं। पढ़ाई के दौरान ही उनका मन वैज्ञानिक खोजों में लगने लगा। आगे चलकर meghnad saha ने अपनी नई-नई खोजों से विज्ञान जगत को चकित कर दिया। स्वतंत्रता आंदोलन में हिस्सा लेने की वजह से एमएससी टॉपर होते हुए भी उन्हें सरकारी नौकरी नहीं मिली, जिसका उन्हें कोई अफसोस नहीं था, बल्कि उनका यह मानना था कि यह चीज़ें उन्हें उनके लक्ष्य के लिए और दृढ़ बनाती हैं। कुछ दिनों बाद वे कलकत्ता की यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ साइंस में प्रवक्ता नियुक्त किए गए। उसके बाद एग्नेस क्लार्क की वेल नोन बुक एस्ट्रोफिजिक्स ने उनको एक नई दिशा दी। थर्मोडायनामिक्स, रिलेटिविटी, एटॉमिक थ्योरी उस समय फिजिक्स के नए विषय थे।
मेघनाद इन विषयों का अध्ययन कर पढ़ने लगे और उसके नोट्स बनाने के दौरान उनके सामने एस्ट्रोफिजिक्स की एक समस्या आई। उस समस्या के समाधान में की गई उनकी खोज ने उन्हें वर्ल्ड फेमस कर दिया। इनकी आयोनाइजेशन फॉर्मूले की खोज को एक फेमस एस्ट्रोनॉमर ने उस फील्ड की 12 सबसे बड़ी खोज में शामिल किया। वे संभवतः ऐसे पहले वैज्ञानिक थे जिनको अपनी खोज के लिए इतनी कम उम्र में प्रसिद्धि मिल गई थी और रॉयल सोसाइटी फेलो में भी चुने गए थे। उनके अभूतपूर्व योगदान के लिए उन्हें आज तक कोई पुरस्कार नहीं मिला, जिसका शायद उन्हें कोई अफसोस भी नहीं होगा, क्योंकि वह अपनी खोज को ज़्यादा तवज्जो देते थे, ना कि किसी पुरस्कार को। तो यह थी कहानी हमारे दूसरे भारत के स्टार की। आप सबको ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करना ना भूलें एंड ऐसे ही लीडर्स की कहानी जानने के लिए आप भारत के स्टार चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें एंड साथ में दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारी वीडियो का लेटेस्ट अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे।